मैं doctor Gulab Chand Meena, associate professor political science, S R P government P G college Bandikui. अब हम देखेंगे Nehru ke Rajnitik vichar के बारे में कि वो साम्राज्य और फांसीवाद का प्रबल विरोधी था या नहीं था। Nehru की जो धर्मनिरपेक्षता थी उसके बारे में दृष्टिकोणों की बात करेंगे। Nehru का जो राष्ट्रवाद अंतर्राष्ट्रवाद था उसके बारे में हम विचार करेंगे। देखेंगे Nehru ke Rajnitik vichar के रूप में Nehru एक महामानव थे और उन्होंने न केवल राजनीतिक वरन सामाजिक, आर्थिक और इससे आगे बढ़कर मानव विषयों पर विचार व्यक्त किए गए। लेकिन राजनीति Nehru की मुख्य कर्म भूमि थी और इस कारण राजनीतिक विषयों पर उन्होंने आवश्यक गंभीरता और व्यापकता के साथ विचार व्यक्त किए। राजनीतिक क्षेत्र में उनके प्रमुख विचारणीय विषय जो थे वो बहुत महत्वपूर्ण थे। पहले देखें हम साम्राज्यवाद फांसीवाद का प्रबल विरोध। Nehru का पालन पोषण उदारतावादी वातावरण में हुआ और Nehru मानवतावादी थे। Nehru की दृष्टि से साम्राज्यवाद और फांसीवाद मानव जीवन के आधारभूत मूल्यों और स्वयं मानवतावाद का निषेध था। साम्राज्यवाद के विरुद्ध संघर्ष और फांसीवादी प्रवृत्तियों का विरोध और उनके जीवन का मूल मंत्र था। भारत की स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भी वो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर साम्राज्यवाद और फांसीवाद प्रवृत्तियों के विरोध में संलग्न रहे। इंडोनेशिया, मोरक्को, ट्यूनीशिया, अल्जीरिया की स्वतंत्रता साम्राज्यवादी षड्यंत्र के विरुद्ध साम्राज्यवादी षड्यंत्र के विरुद्ध कांगो की एकता की रक्षा में Nehru ने महत्वपूर्ण योगदान दिया और साम्राज्यवाद और फांसीवाद के विरोध में उनके विचार इस तरह से थे। साम्राज्यवाद शोषण पर आधारित था। Nehru साम्राज्यवाद में के उदय और विकास की समस्त प्रक्रिया में परिचित थे। जानते थे कि राजनीतिक साम्राज्यवादी देश हिंसा और उत्पीड़नकारी प्रक्रिया को अपना करके और शोषण के उद्देश्य से साम्राज्यवाद की स्थापना करते हैं। साम्राज्यवाद शोषण, लूट खसोट, हिंसा को प्रोत्साहन करता है। अतः उन्हें साम्राज्यवाद और साम्राज्यवादी मनोवृत्ति से घृणा थी और साम्राज्यवाद को शोषण की दर्द भरी कहानी और मानवता के नाम पर कलंक कहते हैं। लक्ष्य राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर शोषण को इस स्थिति को समाप्त करना था। ब्रसेल्स में साम्राज्यवाद विरोधी अंतर्राष्ट्रीय कांग्रेस में जवाहरलाल Nehru ने साम्राज्यवाद की तीव्रता की आलोचना करते हुए कहा था कि भारत में हमें साम्राज्यवाद की पूरी विनाशक ताकत का तजुर्बा हो चुका है। साम्राज्यवाद का मतलब हम बहुत अच्छी तरह समझते हैं, इसलिए हमें ऐसे प्रत्येक सम्मेलन में दिलचस्पी है जो साम्राज्यवाद के खिलाफ हो। यदि आप ऐसी जिंदा मिसाल देखना चाहते हैं जिससे आपको साम्राज्यवाद के ढांचे को, उनके नतीजों को समझने में मदद मिले, तो मेरी राय से हिंदुस्तान से बढ़कर के कोई दूसरी मिसाल नहीं है। भारत अंग्रेज़ों के आगमन से पूर्व दौलत से भरपूर था, लेकिन अंग्रेज़ों के आने के बाद इस देश में दिल दहलाने वाली गरीबी चारों ओर छा गई। आज के भारत में हर कहीं भूखे भूखे लोग दिखाई पड़ेंगे। दूसरा था साम्राज्य के परिणाम और राजनीतिक अत्याचार, सामाजिक विखंडन। साम्राज्यवाद हिंसा और बल प्रयोग पर आधारित था। हिंसा और बल प्रयोग पर, और अपने अधिकारों की मांग करने वाली जनता पर निर्ममतापूर्वक गोली वर्षा करता था। और जलियांवाला बाग हत्याकांड अमानवीय हिंसा के प्रतीक रूप में साम्राज्यवाद के इतिहास का जीवंत प्रमाण। साम्राज्यवाद फूट शासन करो, डिवाइड एंड रूल की नीति में विश्वास करता था। अतः वह शासित देश की जनता में फूट के बीज बो देता था, सदियों तक छुटकारा नहीं पा सकता। सत्ताईस अक्टूबर उन्नीस सौ उनतीस को प्रांतीय राजनीतिक कांग्रेस में उन्होंने साम्राज्यवाद के संबंध में कहा कि हमारा दुश्मन इंग्लैंड नहीं है, हमारा दुश्मन तो साम्राज्यवाद है, और जहाँ साम्राज्यवाद है वो हम खुशी के साथ नहीं रह सकते। विदेशी शासन के अधीन कोई भी जिंदा कौम अपनी विजेता के साथ साथ कभी भी चैन की सांस नहीं ले सकती, क्योंकि इन चैन के मायने हैं गुलामी, और गुलामी के मायने हैं उन सब की मौत जो काम को जिंदा रखने की ताकत होती थी। तीसरी जो बात कही, फांसीवाद और स्वतंत्रता, प्रगति और विश्व शांति का विरोध। नेहरू की दृष्टि में फांसीवाद और नाजीवाद, साम्राज्यवाद और जातिवाद प्रत्यक्ष उग्र रूप है, और साम्राज्यवाद के समान फांसीवाद और नाजीवाद की भी प्रबलतम शब्दों में आलोचना हुई। नेहरू प्रत्येक व्यक्ति स्वतंत्रता के प्रबल समर्थक थे और जानते थे कि फांसीवाद अनुशासन के नाम पर नागरिकों की स्वतंत्रता का अपहरण कर सकता है और फांसीवाद प्रगति विरोधी विचारधारा है, क्योंकि प्रगतिशील समाज में फांसीवादी व्यवस्था को बनाए रख पाना संभव नहीं होता। फांसीवाद उग्र राष्ट्रवाद में विश्वास करता और उग्र राष्ट्रवाद के नाम पर जनता को युद्ध के लिए प्रेरित करता। फांसीवाद की आलोचना करते उन्होंने दिसंबर 1936 में फैजपुर कांग्रेस के अध्यक्ष पद से कहा था कि फांसीवाद अंतर्राष्ट्रीय मामलों में खुल्लम खुल्ला गुंडापन पर उतर आया है, क्योंकि इसकी नींव घृणा और हिंसा पर आधारित है। इसलिए अगर इसे रोका नहीं गया और लड़ाई की चिंगारी जरूर भड़कती उठेगी। अगले वर्ष उन्नीस सौ सैंतीस में लखनऊ के अपने अध्यक्षीय भाषण में उन्होंने प्रस्ताव किया कि अबिसीनिया में लोगों को सराहना, सहानुभूति का एक संदेश भेजा जाए तो मुसोलिनी की फासिस्ट सेनाओं का वीरता से सामना कर सके, और ये किया गया। नौ मई को अबिसीनिया दिवस के रूप में मनाया गया और अब अबिसीनिया के साथ सहानुभूति और इटली की निंदा का प्रस्ताव पारित किया। आज क्या है तो फांसीवाद लोकतंत्र विरोधी। जवाहरलाल नेहरू के लिए लोकतंत्र की व्यवस्था ही नहीं वरन विश्वास और आस्था का प्रश्न है। फांसीवाद अपने उदय, विकास और संपूर्ण प्रक्रिया में लोकतंत्र विरोधी दर्शन है। फांसीवाद कठोर शब्दों में आलोचना और व्यवहार में प्रत्येक स्तर पर उसका विरोध किया। इसके लिए लोकतंत्र जीवन, फांसीवाद मृत्यु का संदेश वाहक था। और नेहरू फांसीवाद के ऐसे प्रबल विरोधी थे जिस समय मुसोलिनी अपनी ख्याति के चरम शिखर पर था, उस समय नेहरू ने मुसोलिनी से मिलने के प्रस्ताव को स्वीकार कर दिया। नेहरू की धर्म निरपेक्षता।
नेहरू के प्रति, धर्म के प्रति नेहरू का दृष्टिकोण ये यूँ समझा जा सकता है कि नेहरू के मन मस्तिष्क में धर्म और ईश्वर के प्रति कोई आस्था नहीं थी। ये लोग ऐसा सोचते हैं कि नेहरू नास्तिक थे और धर्म के प्रति अनादर भाव उनके चिंतन और स्वभाव के एक अंग है। वो अपने इस विचार की पुष्टि में नेहरू की आत्मकथा में इन पंक्तियों को उद्धृत करते हैं कि भारत में या अन्यत्र भी धर्म और कर्म से संगठित धर्म को देखकर मुझे अत्यंत घृणा होती है और मुझे प्राय उसकी भर्त्सना की है, पूर्णतः नष्ट कर देने की इच्छा की है। ऐसा प्रतीत होता है कि उन्होंने धर्म के संगठित स्वरूप ने प्राय सदैव अंधविश्वास, प्रतिक्रिया, शोषण और विशेष हितों को प्रश्रय दिया। नेहरू के समझ चिंतन का अध्ययन करने पर स्पष्ट हो जाता है कि वस्तुतः नेहरू में धर्म और ईश्वर के प्रति कोई विरोध भाव या अनादर भाव नहीं है। आत्मकथा की पंक्तियों में भी नेहरू ने धर्म के पारस्परिक और व्यवहारिक स्वरूप संगठित धर्म का ही विरोध किया, जो अंधविश्वास, धार्मिक पाखंड और शोषण की स्थितियों को जन्म देता है। नेहरू एक महान मानवतावादी होने के कारण वर्तमान युग में नैतिकता की बहुत आवश्यकता महसूस करता है। वस्तुतः वह ईश्वर की तलाश में थे, उन्हें मानवतावादी लक्ष्य के अनुकूल हो। उन्होंने ईश्वर के अस्तित्व के बारे में बार बार संशय प्रकट किया, परंतु आस्था वाल्टेयर के इस कथन में अवश्य थी कि ईश्वर नहीं भी है तो भी मैं हमें उसका आविष्कार करना पड़ेगा। परंतु उसके साथ साथ वो ये भी कहते थे कि उस पर इतना निर्भर न हुआ जाए कि मनुष्य का आत्मविश्वास ही समाप्त हो जाए और सृजनात्मक योग्यता और सामर्थ्य कुचला जाए। नेहरू का कहना था कि ऐसा मालूम होता है कि जीवन की तमाम समस्याओं के हल के लिए हमारे भौतिक जगत में दो सूक्ष्म वस्तुएं हैं जो किसी न किसी ढंग का विश्वास जरूरी है। और नेहरू के यथा कथन था कि हम ईश्वर में विश्वास करें या नहीं करें, हमें किसी न किसी चीज़ में तो विश्वास करना ही पड़ेगा। हमें सृजनात्मक जिंदगी देने की ताकत कर सकते हैं, पदार्थ में अंतर्निहित प्रमुख शक्ति कह सकते हैं और जो पदार्थ का जीवन बढ़ाती है उन्हें बदलने या बढ़ने की सामर्थ्य देती है। नेहरू जी ने एक स्थान पर स्पष्ट लिखा कि हम उसको कोई भी नाम क्यों न दे, ये मानना पड़ेगा कि बात ऐसी वस्तु है जिसकी सत्ता है, जिसमें असलियत है। उस तरह जैसे ज़िंदगी मौत के मुकाबले से असलियत है, हालांकि उसका प्रत्यक्ष पता नहीं लगता। हम में से ज़्यादातर उस उद्देश्य वेदी पर किसी न किसी ईश्वर की पूजा करते हैं जो कोई भेंट चढ़ाते हैं, और ये कोई भी आदर्श हो सकता है। नेहरू धर्म और ईश्वर के प्रति सच्चे अर्थों में आस्था रखते हैं। सत्य और करुणा के आध्यात्मिक मूल्यों में उनकी गहरी आस्था थी। इसके जीवन दर्शन वो समस्त तत्व विद्वान हैं जिन्हें महात्मा गांधी ने धर्म का सार बताया। अंधविश्वासपूर्ण प्रथाएं और रूढ़ियाँ उनके लिए धर्म न थी। जीवन के प्रति उनका समस्त दृष्टिकोण वैज्ञानिक था। उनकी आस्था धर्म के वैज्ञानिक और मानवतावादी स्वरूप में थी। नेहरू धर्म को सामाजिक हितों का महान साधन मानते थे।
उन्होंने लिखा कि यदि धर्म का आशय पूर्ण निष्ठा के साथ सत्य की खोज करना है और सत्य के लिए अपना सर्वस्व बलिदान कर देने को उगत रहना है तो उन्हें धर्म की महान सेवा को एक मजबूत सिपाही बनने से किसी प्रकार कोई आपत्ति नहीं होगी। नेहरू ने कभी भी मान मान, मान्यता नहीं रही कि व्यक्ति अधार्मिक हो जाए और धर्म का मानव जीवन में कोई मूल्य ही नहीं है। धर्म को मानव जीवन की एक आधारभूत आवश्यकता की पूर्ति मानते हैं। धर्म वह तत्व है जो मनुष्य के हृदय की आंतरिक अभिलाषा को तृप्त करने की शक्ति रखता है। यदि धर्म ने गुण, ये गुण नहीं होता तो इस प्रकार की महान शक्ति कभी अपने नहीं बन पाता और असंख्य व्याकुल आत्मा को शांति और सांत्वना नहीं दे पाता। वस्तु जीवन शक्ति के बारे में धर्म के प्रति उसका आकर्षण सदैव सर्वदायी बना रहा। ईश्वर और प्राकृतिक सत्ता में पूर्ण विश्वास रखते हुए नेहरू किसी धर्म विशेष के प्रति समर्पित नहीं थे। वो तो सभी धर्मों के प्रति समान भाव रखते हुए सभी धर्मों के सार मानवतावाद के प्रति समर्पित थे। धर्मनिरपेक्षता को अर्थ का अर्थ इन शब्दों में व्यक्त किया कि इसका अर्थ धर्महीनता नहीं है, इसका अर्थ सभी धर्मों के प्रति समान आदर भाव, सभी व्यक्तियों के लिए समान अवसर है, चाहे कोई भी व्यक्ति किसी धर्म का अनुयायी क्यों नहीं हो। इसलिए हमें दिमाग में, अपनी संस्कृति में इस आवश्यक पहलू को ध्यान रखना चाहिए जिसका आज के भारत में सबसे अधिक महत्व है। उन्होंने घोषणा की कि हम देश में किसी प्रकार की सांप्रदायिकता को सहन नहीं करेंगे। एक ऐसे धर्मनिरपेक्ष राज्य का निर्माण कर रहे हैं जिसमें प्रत्येक धर्म और मत को पूरी स्वतंत्रता, समान आदर भाव प्राप्त होगा और प्रत्येक नागरिक को समान स्वतंत्रता, समान अवसर की सुविधा उपलब्ध होगी। धर्मनिरपेक्षता के बारे में कहा कि देश की एकता का आधार है। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने मानव इतिहास और भारतीय इतिहास से बड़ा लगाव था और इतिहास के इस अध्ययन के आधार पर निष्कर्ष पर पहुंचे कि फूट और सांप्रदायिकता के विष ने इस देश की संस्कृति और गौरवशाली परंपरा को भारी नुकसान पहुंचाया है। पंडित जवाहरलाल नेहरू के शब्दों में इतिहास में समय समय पर और लंबी अवधियों तक अत्यंत कलहप्रिय होना, अलग अलग रहने की भावना का होना हमारा बड़ा दुर्भाग्य है। भारत की महान शक्ति आंतरिक कलह में यूं ही व्यर्थ हो गई। निश्चय में भारत के इतिहास में कुछ शिक्षा ग्रहण करनी चाहिए। हमें मानवीय प्रयासों के प्रत्येक क्षेत्र, विचार, क्रियाशीलता, कला, साहित्य और संगीत में महान पुरुषों को जन्म दिया, फिर भी उनकी महानता का लाभ उठाने में असफल रहे, क्योंकि हमारे बीच कलह के कारण अलग अलग चलने की भावना रही है। नेहरू को विश्वास था कि एकता के अभाव में हमारी स्वतंत्रता सदैव खतरे में है। एकता की कमी का आशय देश की बर्बादी है। इसके अनुसार फूट और सांप्रदायिक इन शक्तियों को पराजित करने का मार्ग यही हो सकता है कि हमें धार्मिक मत मतांतरों से ऊपर उठकर सभी धर्मों के प्रति समान आदर भाव अपना ले। इस प्रकार धर्मनिरपेक्षता देश की एकता का मार्ग और मूल आधार है। धर्मनिरपेक्षता का मार्ग अपनाया और देश के संविधान द्वारा भारत के धर्मनिरपेक्षता के मार्ग को चुना।
नेहरू मानते थे कि देश का राजनीतिक एकीकरण कुछ सीमा तक हो सके, लेकिन इससे आगे वो एक हो सके और एक शक्तिशाली राष्ट्रीय इकाई बन जाए। वो जानते थे कि भावनात्मक एकीकरण के लिए इस लक्ष्य की प्राप्ति विविधताओं को समाप्त करके नहीं, वरन विलक्षण विविधताओं को बनाए रखने की जा सकती है। नेहरू ने धर्मनिरपेक्षता के बारे में कुछ सार भी कहे। पहला था, धर्मनिरपेक्षता वैज्ञानिक आधुनिकवादी धारणा है। धर्मनिरपेक्षता समस्त विश्व के लिए उचित मार्ग है। दूसरा, राज्य को धर्म के आधार पर अपने नागरिकों को किसी प्रकार का भेदभाव नहीं करना चाहिए। तीसरी बात कही, व्यक्ति को अपने अंतःकरण विश्वास की स्वतंत्रता का पालन करते हुए अन्य धार्मिक विश्वासों के प्रति सहिष्णुता और सौहार्द का भाव रखना चाहिए। चौथी कही, राज्य केवल सामाजिक समाज सुधार, शिष्टाचार, स्वास्थ्य, सार्वजनिक व्यवस्था के उद्देश्य से ही व्यक्ति के धार्मिक जीवन कार्य में हस्तक्षेप कर सकता है। राज्य के व्यक्ति के धार्मिक जीवन में मनमाना हस्तक्षेप करने का अधिकार नहीं हो सकता। पांचवी थी, धर्मनिरपेक्षता धार्मिक कट्टरता का निषेध करती। धार्मिक विश्वासों के रूप में प्रचलित ऐसी रूढ़ियों को जो समानता, न्याय, मानवीय गरिमा, बंधुता के आदर्श से असंगत हो, धर्मनिरपेक्षता उन्हें अस्वीकार करने के लिए तत्परता प्रदान करती। छठी जो बात थी, सामाजिक जीवन में सांप्रदायिक सद्भाव को सुनिश्चित किया जाना चाहिए। विभिन्न धर्मों के अनुयायी सद्भाव के साथ रहते हुए राष्ट्रीय जीवन में समान रूप से योगदान दें। और नेक्स्ट जो लास्ट जो थी कि धर्मनिरपेक्षता दृष्टिकोण को सामाजिक जीवन के अन्य क्षेत्रों में भी अपनाया जाना चाहिए। जीवन के सभी क्षेत्रों में दृष्टिकोण धार्मिक मान्यताओं के आधार पर नहीं, वरन विवेक सम्मत और वैज्ञानिक और मानवीय आधार पर निर्धारित किया जाना चाहिए। समस्त नागरिकों के लिए समान नागरिक संहिता का अपनाया जाना चाहिए और धार्मिक विश्वासों को इसके मार्ग में बाधक नहीं बनने दिया जाना चाहिए। धन्यवाद।